हेलो दोस्तों, मैं Sumit Obroy आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Miui 13 का अपडेट के आने बाद बहुत सारे लोग जो अपडेट तो कर लिया उन्होंने इंस्टॉल, लेकिन उनको काफ़ी सारे फीचर्स जो वो मिले नहीं है। जैसे कि यहाँ पर फीचर्स की सबसे पहले बात करें तो नया CONTROL सेंटर है वो नहीं मिला है, उसको आप कैसे इनेबल करोगे वो मैं छोटा सा आपको बता दूंगा। बाकी मैंने काफ़ी सारे वीडियोस में बना रख बता रखा है किस तरह से करते हैं। बट सबसे मेन जो है वो अब ऑफिशियल आपको ये जो विजिट्स देखने को मिल रहा है ये अब आपको ऑफिशियल देखने को मिल चुके हैं। ये वाले जो विजिट है ये आईफोन के विजिट्स वगैरह आपको देखने को मिलते थे। इसको भाई इनेबल करने के लिए आपको पहले भाई दो तीन एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी पड़ती थी, काफ़ी सारे लोग नहीं करते थे, जिससे कि भाई उनको डर रखता था फ़ोन ब्रेक ना हो जाएगी। काफ़ी सारे क्या होता है कि हम MIUI की जो चाइना की सिस्टम की एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं, उससे हमारे डिवाइस जो ब्रिक वगैरह हो जाता है या फिर फ़ोन को फॉर्मेट करना पड़ जाता है। लेकिन अब ऐसा कुछ नहीं है, अगर आपने अपने डिवाइस के अंदर Miui 13 को इंस्टॉल कर लिया तो ये आपके डिवाइस में ऑफिशियली इनेबल हो चुका है। अब इसको भाई ढूंढना कैसे, काफ़ी सारे लोगों को मिल नहीं रहा, तो आज के इस वीडियो में बताऊंगा कैसे आप इसको लगा सकते हो अपने फ़ोन के अंदर। तो वीडियो पसंद है कि वीडियो को लाइक कर देना, इस तरह की और वीडियो यदि चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। ये जो मेरा डिवाइस है ये है Redmi Note 11 Pro Plus 5G। इसके अंदर out of the box Miui 13 देखने को मिलता था। सबसे पहले मैंने इसी डिवाइस के अंदर देखा कि ये चीज़ इनेबल है, फिर मैंने यहाँ पर देखा कि दूसरे डिवाइस जो है यहाँ पर मेरा Redmi Note 10 Pro Max या फिर आप कह लो Redmi Note 10 Pro, इसके अंदर भी Miui 13 का अपडेट आ चुका है ऑफिशियल, इसके अंदर भी ये चीज़ आ चुकी है। और यहाँ पर बता दूँ ये चीज़ भाई पोको के डिवाइस में अभी वर्क नहीं कर रही है। मैं ट्राई करूँगा पोको के डिवाइस में वर्क कराने की, जैसे पोको एक्स थ्री प्रो आ गया उसके अंदर भी अपडेट आ चुका है Miui 13 का, पोको एफ थ्री जी टी आ गया उसके अंदर भी अपडेट आ चुका है, बट उनके अंदर ये चीज़ वर्क नहीं कर रही क्योंकि उनके अंदर MIUI launcher नहीं मिलता, पोको लॉन्चर देखने को मिलता है। यहाँ पर अब हम चले जाते हैं सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर अबाउट फोन, अबाउट फोन में जाने के बाद देख सकते हो यहाँ पर Redmi Note 10 Pro Max 13.0.1.0। अगर आपने अभी तक अपडेट नहीं किया तो मैंने वीडियो बना रखा है ऑलरेडी, कैसे अपडेट करना आप जाकर देख सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पर ये यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। अब जैसे यहाँ से आप यहाँ पर लेफ्ट स्वाइप करोगे तो आपको यहाँ पर ऐप वॉल्ट देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो नए वाले ऐप वॉल्ट में यहाँ पर प्लस का आइकन देखने को मिलता है। जैसे आप इस पर टैप करोगे तो विजिट्स वाला सेक्शन जो वो इनेबल हो जाता है। तो ये यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, यहाँ से आप विजिट्स वगैरह लगा सकते हो। लेकिन यहाँ पर अभी छोटा सा ट्विस्ट क्या है, मान के चलो यहाँ पर ये भाई यहाँ पर आपको क्लॉक देखने को मिल जाता है, तो आप कोई भी क्लॉक चाहिए तो सिंपल ऐड कर दोगे तो ये ओनली फॉर ऐप वॉल्ट में ही ऐड होगी। यहाँ पर देखते हो यहाँ पर ही ऐड हो रहा है, यहाँ पर होम स्क्रीन पर ऐड नहीं हो रहा। तो इसके लिए सिंपल एक चीज़ करनी है, बस आपको एक्टिविटी लॉन्चर जो वो डाउनलोड कर लेना। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एक्टिविटी लॉन्चर ये देख सकते हो यहाँ पर मिल जाएगा, सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये इंस्टॉल हो रहा है, इसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जाके डाउनलोड कर लेना। जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉल होने के बाद बस इसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। अगर आपने Miui 13 को इंस्टॉल कर रखा है तो अदरवाइज कुछ भी डाउनलोड नहीं करना। यहाँ पर मैं आपको दिखा भी दूंगा अभी। तो यहाँ पर हम चलते हैं, यहाँ पर एक्टिविटी लॉन्चर में ओके कर देना। ओके करने के बाद थोड़ा सा ये लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर आपको ऐप वॉल्ट में जाने के बाद एक आपको सेटिंग देखने को मिलेगी, उसको सिंपल क्लिक करके ओपन करना है।
तो यहाँ आप देख सकते हो ये चालू यहाँ पर हो चुका है। अब यहाँ पर हम इसके नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं, ये रहा यहाँ पर ऐप वोल्ट। ऐप वोल्ट जैसे ही आप यहाँ पर ओपन करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर ऊपर से एक दो तीन चार पाँच छः और यहाँ पर आपको छठा या सातवें वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो ये आ चुका है। तो यहाँ पर मेरे से यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः छठे वाले पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो मेरा जो ये ऑप्शन है ये इनेबल हो चुका है। इसको इनेबल करने से पहले एक्टिविटी लॉन्चर जो होगा इसको सिंपल क्लिक करके रखना है, आई बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको यहाँ पर परमिशन में मिलेगा अदर परमिशन। इस पर जाने के बाद यहाँ पर ये जो होम स्क्रीन शॉर्टकट है इसको भाई यहाँ पर ऑलवेज अलाउ कर देना है। और यहाँ पर ये छठा ऑप्शन था, यहाँ से आप देख सकते हो ये वाला, यहाँ पर हम इस पर टैप कर रहे हैं और ये आ जा रहा है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक कर देना। देख सकते हो यहाँ पर क्रिएट शॉर्टकट, तब आपको बार बार ये जो एप्लीकेशन है इसको ओपन करने की कोई जरूरत नहीं है। सिंपल आप इस पर टैप करो और ये आपके विजिट्स वगैरह जो यहाँ पर आ गए। अब ये होम स्क्रीन पर वर्क करेंगे। अब यहाँ पर आपको क्लॉक का कोई भी विजिट लगाना है, मान के चलो मेरे को क्लॉक यहाँ पर तीन क्लॉक दी गई है तो ये वाला अच्छा लग रहा है। यहाँ पर दोस्तों अब क्या आ रहा है ऐड टू होम, पहला क्या आ रहा था ऐड टू ऐप वोल्ट, अब यहाँ पर होम पे ये ऐड हो चुका है। सिंपल इस पर टैप करूंगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कोई भी आपको अलग से एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत भी नहीं पड़ रही। पहले क्या था भाई आपको app vault, security application, weather note application ये सारे अलग से भी डाउनलोड करनी पड़ रही थी अगर आपको इनका विजिट्स चाहिए तो। लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं है, अब ऑफिशियली सब आ गया है। गैलरी का मेरे को कुछ चाहिए तो मैं गैलरी का भी यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। यहाँ पर ऐड करूँ, गैलरी भी आ गई है। यहाँ पर हम टैप करते हैं और यहाँ पर हम चले लेते हैं ऑल इसके नीचे की साइड। यहाँ पर हम देखते हैं ये एप्लीकेशन है, इस पर हम टैप करते हैं और यहाँ पर ये वेदर है, वेदर पर जाएंगे तो वेदर का जो भी आपको चाहिए वो आप यहाँ से लगा सकते हो। ये वाला चाहिए तो ऐड टू होम कर दूंगा तो यहाँ पर ये वेदर आ चुका है, जो कि काफ़ी सही देखने को मिलता है। आप इसको उठा के कहीं पर भी लगा सकते हो, यहाँ लगाना है ये यहाँ पर मैं लगा सकता हूँ। तो ये आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप लगा सकते हो इस तरह से, जिस तरह से मैंने इसमें लगा रखा है, मैंने इसमें थोड़ा बहुत कस्टमाइज कर रखा है तो आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो। देख सकते हो यहाँ पर ये आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलता है, तो आप इस तरह से लगा सकते हो। तो ऑफिशियली सपोर्ट है, कोई ऐसा नहीं थर्ड पार्टी एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ रहा है। बाकी यहाँ पर अब मैं आपको चेक करा देता हूँ। सेटिंग में जाने के बाद ये देख सकते हो ऐप्स में हम चले जाते हैं और यहाँ पर मैनेज एप्लीकेशन में तो पहले क्या था बहुत सारे एप्लीकेशन को हमें इंस्टॉल करना पड़ रहा था। अब देख सकते हो ऐप वोल्ट है एक ही है मेरे डिवाइस में, पहले दो दो हो जा रहे थे। ऐप वोल्ट में कोई भी अनइंस्टॉल का ऑप्शन नहीं आ रहा क्योंकि ये ऑफिशियल है। सिक्योरिटी एप्लीकेशन भी चेक करा देता हूँ कि काफ़ी सारे लोग बोलेंगे हमें ये अलग से करना पड़ रहा है। सिक्योरिटी एप्लीकेशन देख सकते हो यहाँ पर, इसमें भी अनइंस्टॉल का ऑप्शन नहीं आ रहा क्योंकि ऑफिशियली अपडेट हो चुकी है और ऑफिशियली सपोर्ट आया, तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। बाकी अगर आपको ये हटाना है तो सिंपल आपको कुछ नहीं, बस इस पर क्लिक करके रखना और रिमूव पर क्लिक कर देना और ये रिमूव हो जाएगा। चलो अब ये थी यहाँ पर ये होम होम स्क्रीन के Widgets के। अभी कंट्रोल सेंटर की हम बात करें, डिस्क्रिप्शन में प्रॉपर DOWNLOAD Link दे दूंगा भाई सिस्टम यूआई प्लगइन का। ये देख सकते हो यहाँ पर ये वही लोग इंस्टॉल करें जिनके डिवाइस में Miui 13 का और एंड्रॉइड 12 का सपोर्ट आया ऑफिशियली। एंड्रॉइड 12 इंपॉर्टेंट है, एंड्रॉइड 11 वाले इंस्टॉल ना करें क्योंकि एंड्रॉइड 11 का रेडमी नोट 11 प्रो और रेडमी नोट 11 के अंदर अपडेट आया, उसके अंदर मैंने अभी तक ट्राई नहीं किया क्योंकि मुझे पता है कि एंड्रॉइड 12 पे ही वर्क करता है। System UI plugin miui 12.5 sorry Miui 13 होना चाहिए और एंड्रॉइड 12 होना चाहिए और कोई भी डिवाइस हो, पोको का हो या फिर एम आई का हो, ये वर्क करेगा। देख सकते हो इसका DOWNLOAD Link दे दूंगा, टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हो वरना अदर से भी DOWNLOAD Link दे दूंगा। डाउनलोड हो चुका है, जैसे आप होम स्क्रीन पर जाओगे उसके बाद नीचे स्वाइप डाउन करोगे, नया वाला कंट्रोल सेंटर जो है ये आपका आ जाएगा कुछ इस तरह से। तो आप जाके इसको इनेबल कर सकते हो और यूज़ कर सकते हो। बाकी यही तरह आज की इस वीडियो में, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।